नमस्कार दोस्तों, san kitchen में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आप सभी के बीच गर्मा गर्म aloo chop का pakoda लेकर आई हूँ, जो खाने में बहुत ही टेस्टी है और ये बहुत ही जल्द बनकर तैयार होता है और इसे सभी लोग पसंद भी करते हैं। तो चलिए aloo chop बनाना शुरू करती हूँ। मैं aloo chop बनाने के लिए बड़े कटोरी में चावल का आटा और बेसन को मैं डाल दी। बेसन को मैं चम्मच से मिक्स कर लेती हूँ। अब मैं इसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर को डाल देती हूँ। अदरक, लहसुन, गोल मिर्च, जीरा का पेस्ट डाल देती हूँ। स्वाद अनुसार नमक को डाल देती हूँ। नमक आप अपना अनुसार ले सकते हैं, कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। आधा चम्मच में लाल मिर्च को डाल दी हूँ। मैं इसमें पानी डाल के इसे मिक्स कर लेती हूँ। आप इसे धीरे धीरे करके इसे मिक्स कर लें। आप पानी को एक बार ना डालें, इससे हमारा बैटर जो है ये गीला हो जाएगा। आप इसे चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लें। बैटर हमारा अच्छा से बनेगा तो aloo chop जो है ये परफेक्ट बनकर तैयार होगा। आप इसे धीरे धीरे करके इसमें लम्स ना रहे, इसे अच्छे से आप मिक्स कर लें। aloo chop खाने में तो बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। मैं बैटर को तैयार कर ली हूँ। अब मैं चलती हूँ aloo chop को बनाने। aloo chop बनाने के लिए मैं आलू को पहले से भून कर ऐसे चोखा बना ली हूँ। अब मैं aloo chop को थोड़ा थोड़ा करके इसे हाथों से गोल कर लेती हूँ। गोल करके बेसन में मैं डाल देती हूँ। आलू में बेसन को आप अच्छे से लगा लें तो हमारा aloo chop जो है ये खाने में टेस्टी लगेगी। और मैं दूसरे आलू को भी इसी तरह से मैं गोल करके बेसन में डाल देती हूँ। मैं कढ़ाई को पहले से भी गर्म कर ली हूँ। तेल हमारा गर्म है। अब मैं aloo chop को तेल में डाल देती हूँ। आप इसे धीरे धीरे करके सारे aloo chop को तेल में डाल दें। ऐसे मीडियम फ्लेम पर आप अच्छे से इसे पका लें। धीरे धीरे करके आप तेल में aloo chop को डाल दें और इसे अच्छे से पकाते रहें। आप फ्लेम को हाई ना करें, इससे हमारा aloo chop जो है ये अच्छे से पकेगी नहीं। अब मैं इसे पलटा लेती हूँ और दूसरी तरफ भी मैं इसे अच्छे से पका लेती हूँ। aloo chop खाने में तो ऐसी ही बहुत ही टेस्टी लगती है और इसे सभी लोग पसंद भी करते हैं। और ये चाय के साथ मिल जाए तो मज़ा दुगनी हो जाती है। हमारे चैनल पर नए हैं तो मुझे सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो, तो हमारा टेस्टी aloo chop का pakoda बनकर तैयार है। तो लग रही है ना मार्केट जैसी aloo chop. तो मैं आशा करती हूँ कि हमारी ये छोटी सी कोशिश आप सभी को बेहद पसंद आई होगी। तो हमारी वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलती हूँ आप सभी से कल नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें।